अधिक होती हैं और कई बार हमें किसी को मना भी करना पड़ता है, ना भी बोलने का अभ्यास होता है। और या
जय हिंद दोस्तों, अब आपकी उम्मीदों को झटका लगेगा। सिर्फ आप एक वीडियो देखने के बाद आपको पता चल जाएगा आखिर हमें जो वेलफेयर है एएफटी से मिलता है और वो एमओडी में इंप्लीमेंट क्यों नहीं होता है। और ये वीडियो और किसी का नहीं, माननीय रक्षा मंत्री जी हैं और अपने FADS financial adviser of defence service, उनकी तारीफ के किस तरह पुल बांध रहे हैं। <clears throat> ये वीडियो जरूर देखना, आपको पता चल जाएगा आखिर गेम कहां चल रहा है और ये कितना बड़ा गेम है जिससे आपकी सारी उम्मीदें धरी की धरी रह जाएंगी। कैसे, जरा हम बात करते हैं।
डिपार्टमेंट तो अपने आप में ही एक ऐसा डिपार्टमेंट होता है जिसकी जिम्मेदारी लेकर आप सबको, आप सबको खुश नहीं रख सकते, कोई न कोई नाराज होगा, पक्की बात है, क्योंकि संसाधन सीमित होते हैं। और देखिए आपके यहाँ के एक अधिकारी जाते जाते बच गए, समझे अभी नहीं समझे, समझ गए अकलेमंदी सर, अब इतना नहीं समझेंगे तो अकाउंट का क्या काम गया।
सबसे पहले थोड़ा सा वीडियो देखिए जिसमें वो कह रहे हैं कि आप बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, फाइनेंशियल एडवाइजर और डीएडी के अंदर जो डिफेंस अकाउंट डिपार्टमेंट है इसके बारे में मैं बात करूंगा। और वो कह क्या रहे हैं और किसकी तरफ इशारा कर रहे हैं कि एक तो जाते जाते बच गया, यानी आपके पास अकाउंट का आ, आ, महकमा मैंने दिया और आप बहुत अच्छा काम कर रहे हो, आपने ना बोलना है, हर एक को हाँ नहीं बोलना है, क्योंकि हमारे पास लिमिटेड रिसोर्स है, सबको हाँ हाँ नहीं देना है, बस ना भी बोलना सीखो और बहुत बढ़िया काम चल रहा है। और ये है यानी एक सेमिनार है जिसमें सीजीडीए के अंदर आप समझ सकते हो कि चीफ अकाउंट अफसर फॉर डिफेंस सिस्टम एक डिपार्टमेंट है जहां पर सेना के अंदर जो भी एफटी के मामले जाते हैं, सुप्रीम कोर्ट से जाते हैं, फाइनेंशियल वाले जाते हैं, और उनके ऊपर ये हैं जिन मैडम की वो तारीफ कर रहे हैं वो फाइनें-, फाइनेंशियल एडवाइजर हैं रक्षा मंत्री जी की। ना बोलो चलेगा। जैसे आपने देखा होगा 79 80 इयर्स पेंशन वाला हो, 5% पेंशन की बढ़ोतरी का मामला हो, नोशनल इंक्रीमेंट का मामला हो, ऑनरी नायब सुधार का मामला हो, ये जो सुप्रीम कोर्ट तक मामले जाके इन पर सब कुछ मोहर लग चुकी है कि दे दो, लेकिन दिए नहीं जा रहे हैं। जब ये नहीं दिए जा रहे हैं, जब इन मामलों पर जाके पूरा न्याय न्यायालय के ऊपर उन्होंने चोट लगा दिया। अभी बात करें आप OROP की, कौन दे रहा है OROP? आप बात कर रहे हैं MSP की, कौन दे रहा है MSP आपको? आप बात करो डिसेबिलिटी पेंशन का, देख लिया ना कितना बड़ा पोथा निकाल दिया और बिल्कुल निचोड़ कर रख दिया कि नहीं अब सैनिकों को आगे बढ़ना है तो पहले अपना शरीर देखना पड़ेगा। ये सैनिक कहीं बीपीटी में गिर जाता है तो आपको नहीं मिलने वाली डिसेबिलिटी। ये तो आप कहीं ड्राइवर को ड्राइवर बैठे हो, गाड़ी का कुछ हुआ, को ड्राइवर है, आपकी कोई ड्यूटी नहीं थी, लाइन ऑफ ड्यूटी नहीं थी, आप तो बैठे थे, कुछ नहीं मिलने वाला। इन सब तमाम चीजों को जो उम्मीद लगा के हमारे सैनिक बैठे हैं उनमें धक्का लगा। जरा पहले अब इस वीडियो को सुनते फिर आगे की बात बताएंगे और मामला क्या है।
क्योंकि सबको खुश नहीं रह सकते, क्योंकि रिसोर्सेज सीमित हैं और आवश्यकताएं अधिक होती हैं और कई बार हमें किसी को मना भी करना पड़ता है, ना भी बोलने का अभ्यास होता है और ये अभ्यास आप लोगों का होना चाहिए। हर चीज़ में हाँ बोलना ये भी ठीक नहीं है और कभी-कभी किसी की नाराज़गी भी मोल लेनी पड़ती है। लेकिन इतनी चुनौतियों के बाद भी
जैसे अभी आपने वीडियो देखा उसमें माननीय रक्षा मंत्री जी हैं और वो कह रहे हैं कि आपने बहुत बड़ी जिम्मेदारी से काम किया है, आपने बड़ी मैच्योरिटी दिखाई है और आपके पास अकाउंट डिपार्टमेंट है। अकाउंट डिपार्टमेंट का मामला ऐसा होता है कि हम सभी को खुश नहीं कर सकते, हमें कईयों को ना बोलना पड़ता है और कईयों को टरकाना पड़ता है। हमारा काम सभी को खुश रखना नहीं है, ऐसी डिमांड तो चलती रहेंगी। यानी उन्होंने हमारे पास संसाधन सीमित हैं और मना भी ना बोलना की भी आदत लेनी चाहिए था। और कोई यदि बुराई, नाराजगी और बुराई भी मोल ले लो, नाराजगी और बुराई मोल ले लो, ये सब कुछ कहा है। <clears throat> मैं आपकी भूरी भूरी प्रशंसा करता हूं। डीएडी का काम ही ऐसा है, लगा दी मोहर उनके काम के ऊपर, आप समझ चुके हो। और ये कौन है मैंने बता दिया है, ये वो वो जो जहां बैठे हैं और उनकी तारीफ कर रहे हैं वो सबसे बड़े बॉस हैं। चाहे एफटी कुछ भी कहे, चाहे सुप्रीम कोर्ट कुछ भी कहे, एक चौन्नी यहां से नहीं निकलेगी। और ये जब नहीं निकालना, ये मामला एमओडी और एएफटी के बीच का फंसा हुआ था, तो यही वो डिपार्टमेंट है जो कि एएफटी के फैसले को लागू नहीं कर रहे थे। बहुत सारे ऐसे फैमिली आते हैं, डिसेबिलिटी पेंशन के आते हैं, किसी के हाइपरटेंशन के आते हैं, किसी के प्रमोशन में प्रॉब्लम्स आती है, लेकिन हो जाता है, वकील आपको केस जिता देता है, लेकिन आप बोलता मेरे पास तो खाते में कुछ आए नहीं। तो ये वो महकमा है, यहाँ वो ये महकमा है और यही सब कुछ हमको पैसा देने वाले हैं। तो आप अब आप बात करते हैं, मैंने बहुत सारे आर्टिकल आपके साथ डाले हैं कि इनका एक्चुअली क्या काम होता है और इनके अंदर कौन कौन से डिपार्टमेंट होते हैं, कौन कौन सी चीज़ें एनालिसिस करते हैं, सब चीज़ें मैंने आपकी डाली, आप पढ़ सकते हो। अब मैं मेन मुद्दे पे बात आता हूं कि जैसे उन्होंने डिसेबिलिटी पेंशन के ऊपर तो कैंची चला दी जबरदस्त, आप समझ सकते हो लोग बहुत परेशान होंगे। अफसोस इस बात का है कि सेना के अंदर सिर्फ और सिर्फ बजट को कम करने की बात की जाती है, नहीं अग्निपथ की जरूरत हो, डिसेबिलिटी पेंशन की जरूरत हो। अब इतने दिनों से हमारी मांग है वन रैंक वन पेंशन की विसंगतियों को दूर करने की, और मांग है इक्वल MSP को दूर करने के लिए। तो इतना बड़ा बजट है, आप समझ सकते हैं इक्वल MSP यानी पंद्रह हजार पाँच सौ सबकी हो जाए, ये लोग उनसे उम्मीद करते हुए दे देंगे। मान लो दिल्ली हाई कोर्ट में मामला है, मामला सुप्रीम कोर्ट में मामला चला जाता है, उनके आदेश के बावजूद भी ये सरकार उस स्थिति में नहीं है। और ये सरकार की मंशा अब हंस के बात कर रहे हैं तो यानी हमारे साथ गेम खेला जा रहा है। और इसके ऊपर हमारे बहुत सारे सेना के सीनियर अधिकारियों ने व्यथित होकर टिप्पणी की, आप सुनकर के हैरान हो जाओगे। शॉकिंग डिफेंस मिनिस्टर साहब, एक कर्नल साहब हैं जो इसी डिपार्टमेंट में काम करते हैं, इसी एमओडी में काम रहे। शॉकिंग डिफेंस मिनिस्टर साहब, is it you, आप और इस तरह के हंस के आप बातें कर रहे हो।
Veteran understood what is commented, Supreme Court should be take notice in this comment. मतलब आपने ये कमेंट किया, धन्य है, वेटरन सब समझ रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट को ये मामला संज्ञान में लेना चाहिए। It is not an attack on the independence judiciary, as I said earlier, my way is highway. कहते हैं मेरा रास्ता ही सबसे बड़ा रास्ता है, तो माई वे और हाईवे वाला काम हो रहा है। और ये आपने जुडिशरी के ऊपर, उसकी स्वतंत्रता के ऊपर सीधा प्रहार किया है। Shame on such unconstitutional mindset, shame on such, मतलब आपको शर्म आनी चाहिए जो आपने अनकॉन्स्टिट्यूशनल और आपने माइंडसेट दिखाया है, शर्म आनी चाहिए। अब आप देख सकते हो कि ये हो रहा है खेल, ये है असली खेल, समझ सकते हो दोस्तों। हर जगह राजनीति है, हर जगह कूटनीति है, और हमारे साथ भी लगभग लगभग ऐसा ही हो रहा है और शुरू से होता जा रहा है। सेना में एक सुधार की प्रक्रिया और सुधार के साथ साथ पैसे को कैसे बचाया जाए, यानी मैन पावर के जगह और मैन पावर के वेलफेयर की जगह अब इक्विपमेंट के ऊपर ज़्यादा जोर दिया जा रहा है, बाकी ऐसी चीज़ों पर ज़्यादा जोर दिया जा रहा है। लेकिन सबको पता है कि सेना के अंदर कितना भी अच्छा इक्विपमेंट दे दो, उसके पीछे खड़ा होने वाला, उसको ऑपरेट करने वाला सोल्जर होता है, और उसका जिगर होता है, उसका दिल होता है, उसका मनोबल होता है, उसका मोटिवेशन होता है, उसका जज्बा होता है। लेकिन शायद ये सरकार आ, पता नहीं किस तरीके से सोचती है और किस तरीके से लोगों के बीच में जाकर के अपनी बयानबाजी करती है, इससे बड़ी हैरानी होती है। आप इस वीडियो को जरूर शेयर करें ताकि पता चले कि नहीं ये खेल कुछ और है, यानी हमारे साथ भी अब कूटनीति हो रही है। आप देख सकते हो। धन्यवाद।
और साथियों, आज हमारे बीच एफ ए डी एस रिस्का जी चौबे अभी यहाँ पर मौजूद हैं और अपना कार्यभार यहाँ संभालने के बाद से ही आपने जिस मैच्योरिटी के साथ, तो जिस समझदारी के साथ अपनी इस जिम्मेदारी का निर्वहन किया है, उसके लिए रसिका जी को मैं अपनी तरफ से हार्दिक बधाई देता हूँ। और अकाउंट डिपार्टमेंट तो अपने आप में ही एक ऐसा डिपार्टमेंट होता है जिसकी जिम्मेदारी लेकर आप सबको, आप सबको खुश नहीं रख सकते, कोई न कोई नाराज होगा, पक्की बात है, क्योंकि संसाधन सीमित होते हैं। और देखिए, आपके यहाँ के एक अधिकारी जाते जाते बच गए, नहीं बचे, नहीं समझे, नहीं समझे, अभी नहीं समझे, समझ गए अकलेमंदी साहब, अब इतना नहीं समझेंगे तो अकाउंट का क्या काम गया। हाँ, क्योंकि सबको खुश नहीं रह सकते, क्योंकि रिसोर्सेज सीमित हैं और आवश्यकताएं अधिक होती हैं और कई बार हमें किसी को मना भी करना पड़ता है, ना भी बोलने का अभ्यास होता है, और ये अभ्यास आप लोगों का होना चाहिए। हर चीज़ में हाँ बोलना ये भी ठीक नहीं है, और कभी-कभी किसी की नाराज़गी भी मोल लेनी पड़ती है। लेकिन इतनी चुनौतियों के बाद भी आपके यहाँ रशिका चौबे जी ने भी और उनकी लीडरशिप ने, इस विभाग ने जिस तरीके से काम किया है, मैं उसकी भूरी भूरी प्रशंसा करता हूँ, उसकी मैं सराहना करता हूँ। और मैं ईश्वर से कामना करता हूँ कि आने वाले समय में यह डिफेंस अकाउंट डिपार्टमेंट और फ्लोरिश करे, फले फूले, आगे बढ़े। साथ ही साथ मुझे यह भी विश्वास है कि आप सभी इसी प्रकार निष्ठा और लगन के साथ अपनी भूमिका का निर्वाह भविष्य में भी करते रहेंगे। और इस अवसर पर इससे ज़्यादा कुछ न कहते हुए मैं विभाग की चल रही समस्त योजनाओं की सक्सेस के लिए, उसकी कामयाबी के लिए, उसकी सफलता के लिए हार्दिक शुभकामनाएं देता हूं। और मैं ईश्वर से यह भी प्रार्थना करता हूं कि यह संस्थान जिस प्रकार से पिछले तीन सौ, पौने तीन सौ वर्षों से काम करता आ रहा है, वह आगे भी इसी प्रकार और इसी जीवंतता के साथ यह काम करता रहे। यह मैं अपनी तरफ से इस विश्वास की अभिव्यक्त करता हूं। और इन्हीं शब्दों के साथ मैं पुनः आप सबको अपनी तरफ से हार्दिक बधाई देते हुए, शुभकामनाएं देते हुए अपना निवेदन समाप्त करता हूं।